आउज बिल्लाहि मैंने श्याइत्वान रौजीम बिसमिल्लाहिरोप्मान रहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मुसेन दवाप और आप लोग देख रही हैं विश्ट्वल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसिज यूट्यूब चैनल दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक म मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताके जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले वह आपको मिल सके या उसका जो नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको मिल सके दोस्तों मैंने एक नया चैनल 24 और 7 टीचर् दोस्तों ने उसको सब्सक्राइब भी कर लिया है और वहां पर जो है मैंने आपके जो मुश्किल सब्जेक्ट हैं जैसे इंटूड़क्शन टो प्रोग्रामिंग फी प्लस प्लस है या फैनेशल अकांटिंग है या फैनेशल मैनेजमेंट है या एस्टीमल है जावा है और बहुत सब्जेक्ट जो आपके मुश्किल है उनके मैने अपने लेक्चर्स रेकॉर्ड किये हैं और उस चैनल पर रके हैं तके आप उन सब्जेक्ट के बारे में विदिन डीटेल सेख सकें या समझ सकें तो दोस्तों मेरी तमाम दौस्तों से ये भी गुगभरिश है कि अवेलेबल हैं ना फिरह उससे खुद फाइदा उठाएं बलकि अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताके उनको भी फाइदा हो और वो भी सीख सकें दोस्तों उसका जो URL है वो मैंने इस वीडियो के description में भी add कर दिया है और इस वीडियो के एक्तताम पर भी आपको मिल जाएगा www.youtube.com slash teachersonline4u आप उसके जाएं वहाँ पे जो lecture हैं आप उनसे फाइदा उठाएं और अपने दोस्तों से शेयर करें दोस्तों आज की जो वीडियो है वो हमारी CF 403 database की जो assignment number 2 आई होई है उस हवाले से है दोस्तों assignment शुरू करने से पहले मैं आपको ये भी बताता चलूँ मेरी जितने भी videos होती हैं वह आपकी assignment के solution से related हो चाहे वह आपके GDB के solution से related हो वह फिर फुर फिर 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 फ आपको idea देने के लिए होती है या समझाने के लिए होती हैं कि आपने वह assignment या GDB कैसे बनाना है तो चलिए जी बढ़ते हैं अपनी अफाइनमेंट की तरफ और देखते हैं उसकी रिक्वाइरमेंट्स क्या है दोफ्तो हमें इस में जो है पहले तो यह बताया गया है कि अवर फेकंड अफाइनमेंट इस दी कंटिनुएशन ओफ अवर फफ्ट अफाइ आपको पिक्चर भी नवर आ रही है अब हमने इस अफाइनमेंट नंबर टू के अंदर क्या करना है यू और रिक्वाइट तो प्रफॉर्म दी फॉलोवंग टास्क हमने यह वाले टास्क प्रफॉर्म करने हैं और यह तीन है पहला टास्क क्या है जी यू है तो कंवर्ट अपको प्रफॉर्ट अफी याड़ इंट्व अ रिलेशनल डेटा मॉडल के आजा है हमें यह जो एयाडी नवर आ रही है इसके अंदर जितने भी कंवेंट हैं हमने उनको करना है इंट्व डेटा मॉडल के अंदर यह है हमारा पहला टास्क अब बारी आती है जी टास्क ट में किया है हमें दो टेबल दिये गए है एक order का है एक बिल का है order table के अंदर six उसके attribute है order id है order status है delivery date है back tag number है customer id है और summon id है table जो हमें bill का दिया गया उसमें bill id customer id order id और net amount है नीचे उसको fill किया गया हमने क्या करना है हमने नीचे कुछ operations दिये गए हैं सबसे जो पहला है वो है project operator और यह जो operation है या यह जो final use की जा रही है इनको हम algebraic operation या algebraic final भी कहते हैं अब हर फाइंबल का अपना एक operation है जो हमने perform करके दिखाना है इसमें जो first फाइंबल आपको नजर आ रही है pie shape की इसका जो नाम है वो है project ठीक है project operator इसको हम कहते हैं इसमें हमने करना क्या है order id customer id summon id और order table के उपर हमने इसको perform करना है next जो है हमें बताया गया है एक और अपरेटर भी कहते हैं और इसमें हमने करना ही है net amount greater than 500 और bill table हमने देखना यह है कि अगर कोई amount 500 से ज्यादा है billing table के अंदर तो उसके उपर हमने select operator perform करना है last में फिर हमें जो है इन दोने को combination से एक algebraic equation बना के दी गई है इसमें आपका select operator भी है और साथ जो है आपका दूसरा जो है project operator वो भी है हमने इन दोनों को perform करना है इस video के अंदर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि जब एक से जाइद operator आ जाएं तो हमने सबसे पहले कौन सा operator perform करना है और उसके जो result है वो क्या आएंगे यह हो गया जी हमारा task number two अब इसी का हमारा task number three भी है अब task number three क्या है उसके लिए भी हमने यही दो table अपने वहन में रखने हैं जिसमें order table है और bill table है हमने करना क्या है find the degree and cardinality of the relation order and bill table given in the question two कि हमें task two के अंदर जो हमें दो table दिये गए है एक bill वाला table दिया गया है और दूसरा हमें order वाला table दिया गया है हमने क्या करना है हमने यह बताना है कि order वाले table का और bill वाले table की degree क्या है और फिर हमने यह बताना है कि order वाले table में और bill वाले table की cardinality क्या है दोफतों यह है वो हमारी assignment और उसकी requirement तो चलिए जी हम इसके solution की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसको हमने solve कैसे करता है अब पहला जो इसके अंदर हमें question दिया गया था वो ये दिया गया था कि आपने जो है एक हमें ERD दी गई है जो हमने assignment number 1 के अंदर बनाई थी और उसको कहा गया कि you have to convert this ERD into the relational data model अब relational data model होता क्या है relational data model जो है basically समझे लें कि आपका जो database है उसका schema है कि आपकी जो database है वो कैसी नज़र आएगी उसकी look क्या होगी उसमें table कौन से होंगे उसमें attribute कौन से होंगे तो ये basically एक relational database model है या हम कह सकते हैं कि database जो schema होता है वो हमने बताना है अब यहां पर वोई database schema है अब पहला जो हमें उसके अंदर table दिया गया जो ERD है उसके अंदर हमें जो पहला एक समझ लिए entity दी गई है वो है customer की अब customer का जो हम database के अंदर schema बनाएंगे तो वो जो उसके attribute आपको नज़र आ रहे हैं ये oval shape के अंदर ये जो अंडे बेज़वी शकल की बनियों ही है हमने उनके आगे attributes बनाने होते हैं आगे दूसरे नंबर पे जो हमें entity दी गई है वो है manager की आपको एक rectangular के अंदर नजर आ रहा होगा अगर आप अपने सामने EID open कर लें तो उसके अंदर वो जो rectangular के अंदर चीवें लिखी हुई हैं उनको में entities कहते हैं और we have to convert these entities into the relational database model उसके अंदर हमने convert करना है उसके लिए हम सबसे पहले table का नाम लिखते हैं वो हमने customer लिखा फिर second पे manager लिखा third के उपर हमने जो है order का एक table बनाएंगे उसके बाद हम fourth number के उपर sale man का एक table बनाएंगे उसके बाद fifth number के उपर हम sale man area का एक table बनाएंगे और six number के उपर हम bottle का एक table बनाएंगे और seven number के उपर हम bill का एक table बनाएंगे अब ये तो हो गए हमारे सारे table अब हमने उनके attribute भी दिखाने है relational database data model के अंदर अब वो कैसे दिखाते हैं अब देखें within bracket मैंने लिखा हुआ customer name एक उसका attribute है customer id उसका एक attribute है यह bold मैंने इसलिए किया हुआ है कि यह हम इसको as a primary key भी use करेंगे primary key से क्या मुराद है primary key हमारी fe key होती है जो एक unique record को identify करने में हमारी help करती है तो in the customer table customer id जो है वो एक unique thing है that will identify the record of customer एक single record तो वो हम customer id से करेंगे तो इसलिए मैंने इसको bolder underline कर दिया कि इसको हम as a primary key भी लेंगे उसके बाद fee our address है customer address आ गया fee contact है customer का contact number आएगा और fee email है customer का email आ जाएगा यह हो गया हमारा एक table मुकमल उसका नाम आ गया customer उसके बाद फिर जो है उसके बाकी के attributes आ गए वो fee name fee id और fee address और fee contact और fee email आ गया उसके बाद है manager का mid mid को फिर देखे मैंने bold कर दिया है और underline भी कर दिया है यह उसी लिए है कि हम इसको as a primary key use करेंगे उसके बाद m name है manager name आ गया और manager address आ गया तो manager का table भी इस तरीके से मुकमल हो जागा उसके बाद है order का order के अंदर लेखें o id मतलब order id ठीक है उसको हमने as a primary key लेना है इसलिए मैंने इसको bold और underline कर दिया है उसके बाद d o date आजाएगा o status आजाएगा order date और order status आजाएगा उसके बाद failman का है failman के अंदर देखें मैंने f id वो ही यह हम ऐसा primary key use करेंगे इसलिए bold और underline है f name failman name और f contact failman का contact number आ जाएगा उसके बाद failman area है इसको दे a id मतलब area id और a name area का name a id को जो है वो मैंने bold और underline कर दिया क्योंकि हम उसे as a primary key use करेंगे उसके बाद जो है हमारे पास bottle आ गया अब b id bottle id b capacity के उस bottle की capacity कि इतनी है उसके बाद m date manufacturing date e date expiry date के उस bottle की manufacturing date क्या है और expiry date क्या है यह हम सारे उसके attribute लिखेंगे और जो है b id bottle id जो है वो uniquely identifier record और इसके अंदर हम उसको as a primary key use करने वाले हैं तो इसलिए जो है मैंने उसको bold और underline कर दिया उसके बाद last में जो हमारे पास bill है तो b id पहले भी हम ले चुके हैं तो bl id कर दिया उसको ताके bill id, bill date और bill amount और उसके अंदर bl id जो है वो मैंने bold और under line कर दिया है उसकी वज़ाई यह ही है कि हम जो है उसे as a primary key use करने वाले हैं यह दोस्तो इस त्रीके से हमारा जो task 1 है जिसमें हमने erd को convert करना है into the relational data model यह हमने कर लिया और यह आप अपनी handouts में यह सारी जीज़ें दी हुई हैं फिरस आपको पहणने की जरूरत है आप handouts का अपना page number 199 open करें उसके उपर यह relational database model बना हुआ है उपर एक diagram बनी हुई है erd और नीचे वह relational database model बना हुआ है तो आप लोग फिरस पढ़ते ही नहीं हुए हैं और बस इंतजार करते हैं जी के muffin की video आ जाए किसी और की आ जाए उसको देख के बस बनाई और submit तो ऐसे ना किया करें आप लोग handouts भी पड़ें उसमें फारी चीज़ें दी हुई हैं मैं भी वहीं से देख के बनाता हूं तो इस तरीके से हमारा यह task 1 हो गया अब हम बात करते हैं task 2 की अब task 2 में क्या है जी output हमने बतानी है algebraic operation हमने perform करने हैं उसमें हमें सबसे पहला table दिया गया वो order table य अब हमने perform कौन सी equation करने हैं अब यहां पर आपको एक equation नज़र आ रही है और एक symbol है उसके बाद order ID, customer ID, summon ID और order order बढ़ा करके इसलिए लिख्या गया कि that is the name of table यह एक table का नाम है अब सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि यह जो symbol आपको नज़र आ रही है इसको हम क हमने order ID, customer ID और summon ID लिखना है या दिखाना है अब जब आप select यह project operator यूज करते हो और उसके बाद वो उस table का नाम तो दिया हुआ है कि order table है उसके अंदर आपको कुछ attributes नवर आ रहे हैं जबके जो हम उपर table देख रहे हैं उसके अंदर six attributes हैं लेकिन जो हम नीचे attribute देख रह select the these three columns मतलब आपका जो project operator है जब हम उसका इस्तमाल करेंगे तो वो फिरस और फिरस वो तीन column सेलेक्ट करेगा जो आपको उस equation के अंदर मतलब order ID आपका कस्ट ID और summon ID यह तीनों को select कर लेगा अब इसकी जो output आएगी वो कुछ इस तरीके से आपको जो screen पर नजर आ रहा है वो देखें order ID है customer ID और summon ID है तो उसके नीचे जो सारा data दिया हुआ है वो भी वो आपको screen पे दिखा देगा जब हम यह वाली जो है equation यह perform करेंगे तो उसके नतीजे में हमारे पास यह जो नीचे आपको blue color के अंदर एक table नजर आ रहा है जिसके अंदर order ID customer ID और summon ID लिखा हु उसकी यह output आ जाएगी अब उसके अंदर देखें हमरे पाद 6 column है और इसके अंदर 3 column है और यह 3 column वो ही है जो हमें equation के अंदर लिखे हुए नवर आ रहे हैं अब यह है हमारा task 2 की पहली समझ ले equation यह सब task जिसे हम कहा दे इसके बाद बात आ जाती है जी हमारे दूसरी जो ह उसके अपर operation जो हमने perform करना है यह एक नई और एक अंदे की शकली की आपको final नजर आ रही है और उसमें लिखा हुआ है जी net amount greater than 500 और within bracket आपको bill लिखा हुआ नजर आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि आप net amount वाला जो column है उसके उपर यह आपने operation perform करना है और greater than 500 का मतलब य टेबल के अंदर और net amount वाले column के अंदर तो आपने यह operation उस पर फवांग करना है अब सबसे पहले तुम्हें आपको बता देता हूं कि यह symbol basically है क्या इस symbol का जो नाम है वो है select operator और जब हम लोग यह select operator इस्तमाल करते हैं तो उस से क्या होता है कि उस table से वो चीज आपको select करक के दे देता है मतलब यह कि हमने जो पीछे project operator यूज किया है this is used to select the column of the table वो आपके column को select करने के लिए use किया जाता है project operator when we are using the select operator it means के we are selecting the rows of table हम उस table की rows को select कर रहे हैं तो अब select operator के वरिये क्या होगा अब यहां पर हमें दिया हुए net amount greater than 500 इसके पाद T नहीं लिखा हुआ net के पाद भी T नहीं लिखा हुआ amount तो आपने इस चीज परेशान नहीं हो ना यह मतलब जब मैं type कर रहा था तो उस वक्त मिस्टेक हो गई है तो आपकी equation वो बिल्कुल ही ठीक है तो यहां पे भी वही equation है अब जब हम यह operation perform करेंगे तो उ यह operation perform करने के बाद जो हमने select operator वाला है उसके बाद आप देखें उपर वाले table के अंदर जो raw number 2 है उसके अंदर 500 की amount दी होई है लेकिन हमारी नीचे वाले table के अंदर वो वाली row नहीं है वो इसलिए नहीं है कि हमने यह operation perform किया और उस operation की condition थी वो यह थी कि net amount greater than 500 कि जो आप को row मिले 500 जिसकी net amount 500 से ज्यादा हो आपने वो दिखानी है तो उसने हमें last वाली two rows जिनकी amount 550 और 600 है उसने हमें वो output के अंदर दिखा दी तो इस तरीके से जो है हमारे task 2 का जो subtask 2 है वो complete हो जाता है अब बारी आ जाती है जी हमारे task 2 की लेकिन उसके अंदर जो subtask 3 है उसकी अब इसकी भी equation आपको screen पर नवेर आ रही है अब operators तो आपको पता है कि पहला जो operator है वो आपका project operator है और second जो operator आपको नवेर आ रहा है वो आपका fill act operator है अब हमने क्या करना है हमने यह दोनों perform करने है from the single equation एक equation के पर यह अब जब आपके पाफ बहुत सारे operator आ जाएं perform करने के लिए तो आपने यह देखना है कि जो within bracket होगा अब यहां पर देखें कि जो आपका select operator है यह within bracket है तो आपने सबसे पहले उस bracket वाले जैसे हमारा वो math का rule है ना same वही यहां पर apply करना है जो मतलब bracket वहां पर सबसे पहले solve की जाती है वो आपने यहां पर भी सबसे पह में solve करना है तो same वही mathematical rules है अगर आपको याद है तो मैंने भी बता दिया है कि आप जो है वो bracket वाली सबसे पहले solve करेंगे it means कि वही आर performing the select operator first then we have to perform the project operator in a second turn हम second turn के अंदर जो है वो project operator perform करेंगे अब जब हम सबसे पहले select operator perform करेंगे तो select operator देखें यहां पे symbol भी आ गई और table हमारा जो है वो order बाला है उसके अंदर इस select operator पे क्या होगा कि हम जो within bracket आपको equation लिखी हुई नवर आ रही है वो है bt b tag और उसका number है bt 002 जब आप select operator perform करेंगे तो उसके नतीजे में आपके सामने फिरफ यह एक row आएगी और इसका देखें bt मतलब जो है b tag number 002 है अब य इसके उपर हमारा second वाला operation perform होगा और यह perform होने के बाद जो हमारे पास output आएगी यह हमने project operator लगाया और इसकी जो output है वह देखें क्योंकि उसके साथ हमने यह पढ़ा था कि जब हम project operator यूज करते हैं वह हमें column return करता है और जब हम select operator यूज करते हैं वह हमें row तो जब हमने select वाला यूज किया तो उसने हमें second वाली row return कर दी और जब हम project यूज कर रहे हैं तो उसने हमें column return करने है जो उसके अंदर लिखे हुए है उसमें order status है और delivery status है तो यहाँ पे देखें नीचे आपको project operator के सामने जो है order status और delivery date जो है वो बिलकुल सामने नजर आ रही है तो इस तरीके से दोस्तो हमारा जो task 2 है या जो question 2 है वो complete हो जाता है और उसके जो तीनों सब task हैं वो भी complete हो जाते हैं अब बारी आती है question number 3 की question number 3 के अंदर हमसे दो चीज़ें पुछी गई है first जो है हमसे ये पुछा गया कि आपने बतानी है cardinality और degree कि आपके सामने question number 2 के अंदर दो table है आपको ये screen पे भी नवरा रहा है एक order का table है उसके बाद आपके पास जो है एक bill का table है इन दोनों की आपने degree बतानी है और cardinalities बतानी है दोस्तो जब हम बात करते हैं degree की तो हम ये कहते हैं कि अगर आप उस table के columns को count कर लें तो this is known as the degree of that table वो उस table की degree है अगर हम उस table की rows को count कर लें तो this is known as the cardinality of that table के वो उस table की cardinality है अब हम सबसे पहले count कर रहे हैं जी degree अब हमारे पाफ table है जी दो एक order का table है एक हमारे पाफ जो है bill का table है अगर हम order के table में count करें तो हमारे पाफ जो है column एक, दो, तीन, चार, पांच, छे column है तो यहाँ पे देखें नीचे मैंने लिख दिया है degree order table fix अगर हम count करें bill के table के column तो एक, दो, तीन, चार तो हमारे पाफ चार column है bill table के तो यहाँ पे degree of bill table is 4 अगर हमें यह कहा जाए के you are calculating the degree of all table तो हम क्या करेंगे हर table के degree को जमा कर लेंगे अब नीचे आखरी रोग के अंदर आपको लिखा one ever आ रहा है total degree of both table is equal to fix plus 4 equals 10, मतलब 12 उसकी दोनों table की degree है, तो आप चाहें तो अलग-अलग degree लिख लें चाहें तो आप इकठी भी लिख सकते हैं अब यह है हमारे question number 3 का task, sub task 1 next जो task है, वो है हमारी cardinality cardinality मैंने आपको बताया जैसे हमने degree के अंदर देखा कि हमने column को count किया तो cardinality के अंदर हम rows को count करते हैं, अब हम जब order table की rows को देखते हैं, तो उसमें हमारे पास देखें 1, 2, 3 rows आ गएं, तो हमने cardinality of order table is 3 और फिर अगर हम इसी तरह build table की count करते हैं, तो 1, 2, 3 तो वो भी हमारे cardinality of table, build table वो भी 3 आ गई, अब जब हमने दोनों table की cardinality निकाल दी, तो हमने total cardinality भी निकाल ली हैं, जैसे हमने total degree निकाली थी, तो उसमें हमने plus किया था, when we are finding out the degree of all table, जब हम all table को plus किया था, जब हम cardinality की बात करते हैं, तो हम दोनों table की, जो हमने cardinality निकाल ली है, उसको हम करते हैं multiply, तो हमारे पाफ both table की जो cardinality है, वो order table की भी 3 है, और हमारे पाफ build table की भी 3 है, तो 3 multiply by 3 equals 9, तो 9 जै है, वो हमारे जो अफाइन्मेंट है, वो complete हो जाती है, पहले question के अंदर हमने relational data model बना के दिखाया, दूफरे question के अंदर हमने algebraic operations जो थे उसके आगे तीन सब टास्क दिये हुए थे, वो मैंने आपको perform करके दिखाये और फिर आखरी question number 3 के अंदर दो टास्क दिये हुए थे, एक डिगरी का, एक cardinality का, वो मैंने आपको perform करके दिखाया, मुझे उमीद है आपको एक idea, एक बहतर idea मिल गया होगा कि आपने ये अफाइन्मेंट कैसे बनानी है, दोस्तों, अगर आपने मेरा channel 24 और आरफेवन टीचर्स उनलाइन सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप जल्दी से youtube.com flash teachers online for you पे जाएए, वहाँ पे उसको ना फिरफ सब्सक्राइब करें, बलके बेल के आइकन पर भी क्लिक करें, ताकि जब भी मेरा कुई नया lecture है, वो आप लोगों तक पहुँच चके, दोस्तों, उस channel के उपर आपको CS101, MGT101, CS201, MGT201, HTML और बहुत सारे subject के lecture वहाँ पे अवेलेबल हैं, तो आप जल्दी से youtube.com flash teachers online for you पे जाएए, और वहाँ पे lecture फे फाइदा उठाएं, और आप अपने दोफ्तों फे भी शेयर करें, और मॉफिन भाई को दौाओं में याद रखें, ठैंक यू बरी मस्ट दोफ्तो, अलाहाफिव,